नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी उत्तराखंड से। दोस्तों, आपने मेरा फ्रंट गार्डन तो कई बार देखा है। आज के वीडियो में मैं आपको अपना terrace garden दिखाऊंगी, जो मात्र मैंने कबाड़ की चीज़ों से बना रखा है और वहाँ पर मैक्सिमम जो प्लांट हैं वो भी फ्री में खुद से तैयार किए हुए प्लांट हैं और बहुत अच्छी तरह से प्लांट चलते हैं। छत पर जो है मेरे पास सब्जियाँ भी लगी कुछ कुछ और जो है फूल तो मैंने लगा ही रखे हैं। यहाँ पर परमानेंट, सीजनल सभी तरह के प्लांट लगाती हूँ और वो प्लांट ज़्यादा लगाना पसंद करती हूँ जिनको बहुत अच्छी धूप चाहिए होती है, क्योंकि हमारे फ्रंट गार्डन में धूप की बहुत कमी होती है। शुरुआत इसी से करती हूँ दोस्तों। ये मैंने खुद तैयार किए हुए प्लांट हैं, देखिए इनमें कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। और यहाँ पर टेरेस पर मैं जो है खाद बनाने का काम भी तैयार कर, करती हूँ। मैं टेरेस पर एक वर्कशॉप टाइप की है मेरी, समझ लीजिए कि मैं यहाँ पर अच्छी मात्रा में फर्टिलाइजर अपना तैयार कर लेती हूँ। दोस्तों, मेरा उद्देश्य खाली Gardening करना नहीं होता है, Gardening के साथ साथ जो है अपने पर्यावरण के लिए मैं कितना काम कर सकती हूँ इस पर विशेष ध्यान देती हूँ। हमारे घर में जो है दो परिवार हैं, दो परिवारों का कूड़ा जो है हम घर में ही खपाने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले Gardening करने के लिए जो है हमको कोई भी ऐसा पॉट चाहिए, तो पॉट के लिए मैं ज़्यादातर जो है कट्टे, घर से निकलने वा-, निकलने वाले क-, कनिस्तर, डिब्बे, सबको जो है अपने मेरे टेरेस में आपको बहुत कुछ मिलेगा। तो यहाँ पर फिलहाल अभी मैं दिखाती हूँ कि मैंने किन किन waste materials को अपने गार्डन में लगा यूज कर रखा है और जो है ये टेरेस पे यूज करे हुई चीज़ें हैं। तो ये जो देख रहे हैं आप, ये जो फूल का पौधा हो रहा है इतना अच्छा घना, ये देखिए इस तरह कट्टे में हो रहा है। कट्टे में पहले जो है घर से निकलने वाले जो भी गार्डन को झाड़ने के बाद लौकी के, किसके भी छिलके वगैरह निकलते हैं, पील्स निकलते हैं वेजिटेबल्स के और फ्रूट्स के, सबको जो है पका खाना छोड़ के उसके अलावा जितनी भी कच्ची चीज़ें निकलती हैं सबको कट्टों में भर के मैं कुछ समय के लिए, ये देखिए इस तरह के बैग लेके बैग में मैंने पूरा अपने किचन का रोज़ का हमारा क-, कूड़ा भरता रहता था। ये आज का फ्रेश कूड़ा दिखा रही हूँ आपको। और ये देखिए इस तरह के बैग हैं, सीमेंट को हो या कोई ये बाल के पुट्टी वगैरह होती है, इनके बैग भी बहुत मोटे होते हैं। इनमें नीचे से मैं छेद कर देती हूँ और इनमें आसानी से हमारी ये कूड़ा इस तरह करता गया। जब ये पूरा भर जाएगा इसमें मैं अच्छी तरह से सॉइल डाल के इसको ढक देती हूँ कुछ दिनों के लिए, क्योंकि सीधे प्लांट लगाना नहीं पसंद करती। मैं कुछ दिनों के लिए इसको ढक दूंगी। ढकने के बाद जो है फिर जो मेरी प्लांट रेडी होते रहते हैं, ये देखिए अपने घर में ही तैयार किए हुए प्लांट हैं फ्लॉक्स के। तो ये जो प्लांट तैयार होते हैं फ्लॉक्स के मेरे पास, उसके उसके अलावा ग्लाडिया वगैरह जितने भी प्लांट तैयार होते रहते हैं, तो इनमें खूब अच्छी सॉइल मिली होती है उनको लगा देती हूँ, क्योंकि इस तरह की जो सॉइल होती है वो फिर बाद में भी डिकम्पोज होती रहती है, तो इन प्लांट को विशेष फर्क नहीं पड़ता। तो पहला देखिए इस कट्टे में लगा हुआ, ये मैंने आपको दिखा दिया है, बहुत अच्छी जाफरी के प्लांट चल रहा है। दोस्तों टेरेस पर जो है मैंने देखिए दो ये रख रखे हैं, एक इस साइड में रख रखा है थर्माकोल के बॉक्स हैं छोटे वाले, और ये देखिए गिलार्डिया खुद घर में तैयार किए हुए हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों इन गिलार्डिया के जो प्लांट तो अभी तैयार चल ही रहे हैं, फूल तो आ ही रहे हैं। ये देखिए कितने सारे नए प्लांट ये फ्लॉक्स के, फ्लॉक्स भी इसी में है। और ये इनसे निकाल निकाल के मैं जो है छोटे छोटे पॉली बैग में ग्रो कर देती हूँ उनको, तो बाद में जो है मेरे प्लांट में लगाने के काम आते रहते हैं। ये गेंदा भी मैंने खुद तैयार किया हुआ है और ये भी waste materials में ही लगा हुआ है। ये देखिए फ्रंट गार्डन में मैं थैली वगैरह नहीं रखती हूँ, टेरेस पे रखती हूँ। इसके अलावा फिर एक जाफरी का प्लांट और आ गया। देखिए कितना सुंदर कलर है। अब सर्दियाँ जो है धूप छत पे रहती है, छत पर ही इसे प्लांट, ये भी जो है थर्माकोल के एक उसमें लगा हुआ है, बड़ा थर्माकोल का है। इसमें सब्जियाँ भी ग्रो कर सकते हैं। उसके अलावा जो है बीज भी तैयार, बीज की पौध भी तैयार कर लेती हूँ मैं। और जो है इस तरह के अभी ये प्लांट चल रहा है, जब ये प्लांट तैयार हो गया तो इसको निकाल के मैं फ्रंट में अपने गमलों में भी लगाती हूँ कई बार। दोस्तों यहाँ पर तीन मेरे अलमंडा के प्लांट हैं जिनकी क्लोनिंग कर दी गई है, बहुत हेल्दी अवस्था में है ये। मैं इनमें फ्लावरिंग नहीं लेती हूँ। तो मैं जब क्या करती हूँ कि इस सीज़न में जब हमारे पास जो है ये अलमंडा के प्लांट हैं तो ये सर्दियों में फ्लावरिंग तो करेंगे नहीं, तो इनकी फ्लावरिंग लेना भी नहीं चाहिए। दो प्लांट में आती भी रहती है, प्लांट की बाद में अच्छी ग्रोथ नहीं होती है। तो इनमें ही इनकी परमानेंट प्लांट क्लोनिंग कर दी और ये देखिए ये जो है सीजनल प्लांट लगा दी। ये मेरे खुद के तैयार किए हुए कितनी सारी कलियाँ बनी हुई हैं। गिलार्डिया के प्लांट जिस तरह से बताया था मैंने उसी तरह से ये लगा रखे हैं। और ये है एक जो है हमारी रंग की बाल्टी होती है पेंट की पुरानी, उन बाल्टियों में लगी हैं। दो बाल्टियाँ ये हैं, देखिए दोनों में अलमंडा की तीन वैरायटी है मेरे पास। और ये देखिए एक ही कनिस्तर में, कनिस्तर मैं बहुत ज़्यादा ज़्यादा गार्डन में इस्तेमाल करती हूँ। अब देखिए ये टमाटर के पौधे ये खुद तैयार किए गए हैं घर में ही, और इनको जो है इस तरह के जो बैग होते हैं नीचे से कूड़ा ऊपर से, क्योंकि इतने सॉइल हमारे पास नहीं हो सकती है। जब ये compost रेडी हो जाती है मैं इसके अंदर बहुत अच्छा फर्टिलाइजर वाली सॉइल और मिलाती हूँ, उसमें कि सैंड भी मिलाना चाहिए, जिससे कि सैंड मिलाने से जो हमारा फर्टाइल वाली सॉइल होती है थोड़ी भुरभुरी ज़्यादा होती है और अच्छी तरह से पानी का निकासी होती है। इनमें नीचे से ड्रेनेज होल बनाकर इस तरीके से सब्जियाँ भी मिल जाएंगी और हमारे पास सॉइल भी रेडी हो जाती है। ये देखिए कितना सुंदर फूल खिला है। तो ये मैंने कटिंग से तैयार किया हुआ प्लांट है। देखिए ये पंचमुखी गुड़हल कनिस्तर जो है टेरेस पर रखने के लिए बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि इनमें ज़्यादा समय तक ज़्यादा वजन नहीं होता है और टेरेस पर जो है लोड कम पड़ता है और प्लांट को लगाने के लिए जगह ज़्यादा मिलती है। और ये देखिए ये कितनी सुंदर तरीके से ये सब बोगनबोलिया के प्लांट जो हैं ये मेरे कनिस्तर में ही लगे हैं। सब कनिस्तर में तरह तरह की वैरायटी सब कलर कर रखा है, तो कनिस्तर अच्छे लगते हैं। ये देखिए चिली की कितनी सारी चिली आई हैं। और ये देखिए पॉली बैगी है, कोई इसमें अच्छा सा मेरा प्लांटर नहीं है। तो इस तरीके से बेकार की चीज़ों में आपकी बहुत सा सब्जियां भी लग जाती हैं और साथ साथ जो है फूल भी खूब खिलते हैं। ये देखिए कितने सुंदर फूल खिले हुए हैं और लगा हुआ है इसी तरह के कट्टों में। तो ये जो, जो पाँच किलो के दस किलो के जो कट्टे होते हैं ये हमारे बहुत काम के होते हैं। दोस्तों ये एनुअल क्राइसेंथेमम है, अब जो सीज़न आ रहा है इन्हीं का आ रहा है। तो एनुअल क्राइसेंथेमम के मेरे बहुत सारे प्लांट तैयार हैं, तो इनको भी मैंने जो है कट्टे वगैरह में ही ग्रो कर रखा है। तो इसमें इनको बहुत जगह मिल जाती है जिससे प्लांट जो है अच्छे चलते हैं। इसके अलावा दोस्तों बोतलों का तो मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। ये जो मेरी दीवार आप लोगों ने पहले भी देखी है, इस बार दिवाली मैंने इनको पेंट किया था और अपने सारे पॉट्स को भी पेंट किया है। अब पॉट में जो है मैंने पोल्का डॉट वगैरह भी नहीं बनाए, मेरे टाइम नहीं हुआ है। तो देखिए मेरे पुराने जो व्यूवर्स हैं उन्होंने सबने देख रखे होंगे, नए लोगों ने अभी नहीं देखे होंगे मेरे ये प्लांटर।
जो कि बहुत ज़्यादा मात्रा में मैंने रेडी कर रखे हैं और इनमें मेरे परमानेंट प्लांट लगे हुए हैं इन बोतलों में ही और सालों से लगे हुए दोस्तों, पर इनके अंदर जो सॉइल मिली हुई है बहुत ज़्यादा जो है फर्टाइल है। मतलब पत्ते वगैरह जो गार्डन के होते हैं, waste होता है, वही सब इस्तेमाल कर रखा है इसमें, जिससे कि इनको अच्छी ग्रोथ मिलती रहती है, अच्छी मॉइस्ट जो सॉइल होती है। ये देखिए पेंट पत्तों में भी लग गया रिबन ग्रास है। तो इस तरीके से ये बहुत सारे मैंने ये देखिए एक्सप्रेस फर्न है और यहाँ पर देखिए ये है हमारे स्पाइडर प्लांट और ये हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से चलने वाले इस समय भी बोट लिली। अब मैं आपको दिखाती हूँ जो पुराने मटके होते हैं उनको भी कितनी अच्छी तरीके से अपने गार्डन में इस्तेमाल तो देखिए मटके बने हुए हैं। ये मटके में खूब स्पेस होता है तो इतने सुंदर फूल के लिए ये मटकों में ही लगे हुए सारे प्लांट हैं। ये देखिए कोलियस भी कितनी सारे इन मटकों में चल रहा है। तो ये मटकों में जो है मैंने यूफोरिया मिली, कोलियस और बहुत सारे प्लांट लगा रखे हैं। दोस्तों ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ प्लांट, तो ये एनिमल थे ये देखिए कार्डबोर्ड के डिब्बे में भी हमारे प्लांट कितने अच्छे से चल जाते हैं। कार्डबोर्ड के डिब्बे में नीचे पॉली बैग लगा कर उसके ऊपर जो है अपने किचन का waste डालकर मैंने जो है ये प्लांट लगाए हैं। तो देखिए इनकी ग्रोथ देखिए, बस सनलाइट इस जगह पड़ जानी चाहिए, पानी दे दीजिए तो ये जो है बहुत चल जाते हैं। जब ये कार्डबोर्ड अब ये गलेगा तो गलने के बाद जो हम सीधे इसको अपने जो है compost बिन में डाल देते हैं, तो इसमें भी ये कार्डबोर्ड भी गल जाएगा और जो इसके ऊपर साथ और चीज़ें होती हैं और भी डिकम्पोज हो जाती हैं, तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। दोस्तों ये देखिए कनेर मेरा ब्लूमिंग पर आ रहा है और ये जो हैंको का जो सर्फ का पैकेट होता है उसमें लगा हुआ है। तो मैंने जो है सर्फ के पैकेट, चाय पत्ती के पैकेट सभी को अपने गार्डन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करा है। अब आपके घर से निकलने वाली जो टोकरियाँ होती हैं, ये तो गरीब आप जो किचन में ख़राब हो जाती है, देखिए टूट गई हैं, तो पर ये फूलों की इतनी खूबसूरती इनमें छाई रहती है कि इसे पता भी नहीं चलता कि ये चीज़ें कोई ख़राब भी आपके लगा रखी हैं। फूल आपके प्लांट की आपकी सॉइल अच्छी बनी होगी, आपके प्लांट में जो फूल अच्छे खिले होंगे, तो किस में लगा रखा है ये ज़्यादा मीडियम महत्वपूर्ण नहीं रहता है। कट्टे मेरे लिए बहुत ज़रूरी चाहिए होते हैं दोस्तों। एक तो ऐसी वैरायटी कट्टे होते हैं कुछ ही समय चलते हैं, ये देखिए अब इस सीज़न की बात नहीं चलेंगे, तो इनमें क्या लगा रखें, इनमें मैं अपने प्लांट को सेव भी करती हूँ, क्योंकि जब गर्मी के लिए चाहिएंगे, जो इस समय जो हमने पॉट खाली करे उनमें जो है मैरीगोल्ड वगैरह लगा दिए, तो मेरे परमानेंट प्लांट जो टिकोमा वगैरह थे इनको कहाँ मैं रखती हूँ, तो इनके लिए मैं इस तरह के कट्टे वगैरह में रख देती हूँ, इन प्लांट को शिफ्ट कर देती हूँ। नीचे से थोड़ी सी गार्डन की सॉइल वगैरह, मिट्टी वगैरह और पत्ते वगैरह डाल देती हूँ, तो वो भी फर्टाइल, वो भी बाद में डिकम्पोज जाते हैं। तो जब फरवरी मार्च आएगा, देखिए मेरे प्लांट की हेल्थ देखिए, टिकोमा फरवरी मार्च में कितने अच्छे हो जाएंगे। तो मैंने अपने सारे टिकोमा को ऐसी जगह पर रख दिया है जहां इन पर थोड़ी बहुत सनलाइट पड़ जा रही है, और जो है ये अभी सब पहले जो हमने नवंबर के महीने में क्लोन कर दिया था, अब जो है ऊपर से मैंने आज सुबह इनको पिंच कर दिया, जिससे कि जो है कि घने बन रहे हैं अभी भी ये। तो ये अच्छी ग्रोथ चल रही थी इसलिए मैंने इनको पिंच कर दिया, नहीं तो अपने जो परमानेंट प्लांट होते हैं अब बहुत ठंड में उनकी क्लोनिंग नहीं की जाती है। ये मेरे एक्जोरा के प्लांट देखिए, ये जो है वाटर की जो ख़राब हो जाते हैं, फिल्टर वाला ये उसमें लगे पड़े हैं। तो इस तरीके से मैं waste मटेरियल का बहुत ज़्यादा से ज़्यादा अपने गार्डन में इस्तेमाल करती हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये तो सिरेमिक के पॉट्स हैं, पर उसके अलावा देख लीजिए यहाँ पर मैक्सिमम जो है waste मटेरियल से सब किस तरीके से, ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये। और ये ये देखिए एक ये है और ये हाथी बना रखा है, सब ये ऑयल कैन से बना रखे हैं। मतलब ऑयल कैन का भी ज़्यादा से ज़्यादा अपने गार्डन में इस्तेमाल, क्योंकि इनके जो प्लांटर होते हैं दोस्तों बहुत मजबूत होते हैं, बहुत समय तक चलते रहते हैं, तो बहुत सुंदर भी लगते हैं, इसलिए इसका भी बहुत ज़्यादा अपने गार्डन में यूज किया जा सकता है। अब देखिए ये प्लांट हैं हमारे पोथोज के, तो पोथोज के प्लांट को जो है इन पर ये जो मैंने स्टिक बना रखी, खुद बना रखी, ये घर से निकले हुए पुराने मोजे वगैरह होते हैं उनसे बना रखी हैं, तो इस तरह से इनका भी हम यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये देखिए ये मेरे घर से निकले जो पुराने लकड़ी के पुट्ठे होते हैं और ये वायर, ये भी घर की पुराने तार हैं, तो उनसे हमने एक स्टैंड का काम ले लिया। काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये भी दीवार पर लगा हुआ। तो इस तरीके से घर से ही मैंने खुद कटिंग से जेट प्लांट तैयार करके इस तरीके से एक स्टैंड बना दिया है। मेरे क्रोटन की हेल्थ देखिए बहुत अच्छी है और किसमें लगा हुआ है, ये दही के डिब्बे आते हैं उनमें लगा हुआ है। कोई नहीं कह सकता कि ये प्लांट उस पर लगा है, इसी ग्रोथ को देखकर इतनी अच्छी तरह हेल्थ इनकी ग्रोथ चल रही है। दोस्तों ये खूबसूरत पेंडानस है, इस तरह से हैंगिंग बना के बहुत अच्छे लगते हैं ये भी। तो दोस्तों मैंने बहुत सारी चीज़ें बना रखी है। मैक्सिमम जो है मैं गार्डन की जो अपना काम करती हूँ फ्री में करना पसंद करती हूँ। फ्री में मतलब कि गार्डन जो पर्यावरण के लिए अच्छा हो ऐसा काम करना पसंद करती हूँ। ये सब चीज़ें हम बाहर ही फेंकते थे तो जिनको अपने गार्डन में यूज कर लिया। मैक्सिमम मेरे फ्रेंड जो हैं ऐसा करते हैं, पर कुछ समझदार लोग ऐसे होते हैं कि पॉली बैग में अच्छे पाँच पाँच किलो के आशीर्वाद के कट्टों को जो है कूड़ा फेंकते हैं उनमें डालकर। तो ये सब ना करें, हो सके तो आप इस्तेमाल करें, ना ही करते तो किसी जो इस्तेमाल करता है उसको दे दें, क्योंकि ये चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रही हैं। अपने पर्यावरण को सेव करने के लिए हमने कुछ ना कुछ अपना योगदान जो हो सकता है अपने स्तर से हो सकता है वो ज़रूर करना चाहिए, तभी हमारा पर्यावरण जो है स्वच्छ और साफ रहेगा। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। मैंने अपने गार्डन में कुछ पार्ट आपको दिखाया जो कि मैंने waste मटेरियल का यूज कर रखा है। ये देखिए इंडोर प्लांट भी खुद तैयार किया है और ये जो स्टिक है ये भी खुद तैयार की है। स्टिक जो है ये देखिए इतनी बड़ी बड़ी पत्तियां हो रही हैं और स्टिक खुद तैयार कर रखी है। तो ये जो है स्टिक आसानी से तैयार हो जाती है, मॉस स्टिक बना सकते हैं आप खुद भी, तो आसानी से आपके प्लांट जो है इन पर चल जाते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।